जी हाँ फ्रेंड्स, जिस चीज़ का डर था वो आज वो सामने आ चुकी है। यानी कि सच में ऐसा हो चुका है कि binance जैसी एक्सचेंजेस को धीरे धीरे बैन करना शुरू कर दिया है। तो इंडिया में अगर आप प्ले स्टोर के ऊपर जाओगे, ऐप स्टोर के ऊपर जाओगे, तो आप ऑलरेडी देख सकते हैं कि इन एक्सचेंजेस को रिमूव किया जा रहा है। तो अभी सबसे बड़ा डर यही फैल रहा है कि अभी क्या किया जाए, हमारी जो cryptocurrencies पड़ी थी binance के ऊपर या फिर किसी भी एक्सचेंज के ऊपर, तो उनका क्या किया जाए, कहाँ पे सेंड करी जाए। अगर binance जैसी एक्सचेंजेस अगर कंप्लीटली बैन हो जाती हैं तो हम क्या करेंगे, क्या हम उनको एक्सेस कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्या हमें VPN use करना पड़ेगा या फिर हो सकता है कि आपको TDS देना पड़े। यानी कि ऐसे काफ़ी सारे इश्यूज आने वाले हैं जिनका सोल्यूशन आज मैं इसी वीडियो में लेकर आया हूं। तो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। तो एक्चुअल में हुआ क्या है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और इसी के साथ साथ सोल्यूशन के ऊपर भी हम बात करेंगे जो कि मैं कई दिनों से पहले भी बताता आ रहा हूँ। तो वीडियो को अभी इसे लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और इसी के साथ हमारे टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, Wolf Trade ऑफिशियल आप सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे मैं हर एक अपडेट सबसे पहले डालता हूं ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करें। जैसे कि अभी जो अभी बैन वाली बात आ रही है या फिर ऐप्स को रिमूव करने की बात है, ये हर एक चीज़ मैं पहले ही अपडेट कर देता हूं ताकि अगर हम वीडियोस नहीं भी डालते तो आप टेलीग्राम के ऊपर हमेशा अपडेटेड रहें। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि binance जैसी जो एक्सचेंजेस हैं, कैरेकन, MEXC, kucoin, इसमें आप Houbi का भी नाम ले सकते हैं। तो सारी एक्सचेंजेस को पहले तो रिमूव किया गया था कल के दिन गूगल प्ले स्टोर से, और आज के दिन इनको रिमूव कर दिया गया है एप्पल के ऐप स्टोर से। यानी कि इंडिया में आप इनको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो एक्चुअल में इसका रीज़न भी यही है कि इनको 2 हफ्ते पहले ही बताया गया था कि ये कंट्री में ऑपरेट तो कर रही हैं लेकिन ये इलीगल तरीके से ऑपरेट कर रही हैं। फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट FIU के नाम से जो इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी है, उन्होंने शो कॉज नोटिस भेजा था इन सभी 9 एक्सचेंजेस को और इनको बोला था कि या तो ये कंप्लाई कर रहे हैं या फिर इनको बैन कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये कंप्लाई नहीं करते हैं तो इनको यहाँ से इंडिया से जाना पड़ेगा या फिर ये एक्सेस नहीं दे पाएंगे हमारे इंडियन यूजर्स को। लेकिन ओवरऑल आप देख सकते हैं कि नुकसान किनका हो रहा है, वो हम जैसी आम जनता का हो रहा है, एक रिटेल ट्रेडर का हो रहा है, रिटेल इन्वेस्टर का हो रहा है। अब चाहे आपके पास Houbi एक्सचेंज है जिसको हम HTX के नाम से जानते हैं आज के दिन, तो इसी के साथ साथ गेट है, बिट्रेक्स है, बिटफिनेक्स है और बिटस्टैम्प, ऐसी कई सारी एक्सचेंजेस है जिनको फ्लैग किया गया FIUI के द्वारा। यानी कि उस दिन से ही बहुत लोग ऑलरेडी सोल्यूशन ढूंढ चुके थे या फिर ढूंढ रहे थे। अब आपको प्रॉब्लम क्या फेस करनी पड़ेगी ये भी आपको बता देता हूँ कि आप सोचोगे कि या तो मैं डेक्स यूज़ कर लेता हूँ या फिर कोई और सेंट्रलाइज एक्सचेंज यूज़ कर लेता हूँ, लेकिन कौन सा चूज़ करूँ, इसमें आपको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही होगी। लेकिन हम स्टेप वाइज चलेंगे। सबसे पहला सोल्यूशन तो आपको मैं यही बोलूँगा कि अगर आप इंडियन एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो कॉइन स्विच है, coindcx है, Wazirx है, उनके ऊपर आपने अगर सिर्फ स्पॉट में एसेट रखे हुए तो उनको वहीं पे रहने दो, क्योंकि वहाँ पे तो आपके एसेट्स पड़े हैं। लेकिन प्रॉब्लम आपको तब आने वाली है जब आप 1% TDS हर एक ट्रेड के ऊपर दोगे। यानी कि $1000 का ट्रेड हुआ तो उसमें से $10 तो ऐसे TDS में ही चले जाएंगे और उसके ऊपर फीस जो 0.5% है वो अलग से लगेगी, यानी कि 1.5% सीधा सीधा चला जाएगा आपका। और इसी के साथ साथ जो भी आपका प्रॉफिट बनता है, लॉसेस को बिना काटे आपका 30% टैक्स भी देना पड़ेगा, क्योंकि पूरी ट्रांसपेरेंसी है। जो भी आप एक्सचेंज के ऊपर कर रहे हो, इंडियन एक्सचेंज के ऊपर, वो सारे के सारे डेटा किसके पास जा रहा है, गवर्नमेंट के पास जा रहा है, इवन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास भी जा सकता है अगर आपकी ट्रांजैक्शंस बड़ी हैं तो।
क्योंकि आपने यहाँ पे KYC किया है और इसी के साथ एनहेंस्ड KYC करवाए जाएंगे आपसे इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर। तो यहाँ पे प्रॉब्लम जो फॉरेन के एक्सचेंजेस के ऊपर आ रही है, इन 9 एक्सचेंजेस के ऊपर, वो भी यही होने वाली है। आने वाले समय में क्या होगा कि आपको एनहेंस्ड KYC करना पड़ेगा, यानी कि आपको हर एक चीज़ बतानी पड़ेगी कि आपका इनकम का सोर्स कौन सा है, आपने कितना अर्न किया, कितना इन्वेस्ट किया, हर एक चीज़ आपको बतानी पड़ेगी, पूरी ट्रांसपेरेंसी रखनी पड़ेगी। बात ट्रांसपेरेंसी की नहीं है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये आएगी कि आपको वहाँ पे 1% TDS भी देना पड़ेगा। तो ये सारे इश्यूज आपको इंडियन एक्सचेंजेस और जो बाहर के एक्सचेंजेस अगर कंप्लाई करते हैं इंडियन लॉ को, तो आपको ये फेस करना पड़ सकता है। तो पहला आपको मैंने यही बताया कि अगर आपने Wazirx जैसी एक्सचेंज के ऊपर अमाउंट रखा हुआ है तो वहाँ पे रहने दो, लेकिन प्रॉब्लम आपको वही TDS और टैक्स की आने वाली है। दूसरा आपको जो मैंने लास्ट टाइम बताया था वो यही है कि लास्ट टाइम आपको मैंने बताया था कि आप अपने ट्रस्ट वॉलेट, मेटामास्क जैसे किसी भी वॉलेट के ऊपर अपने जो अमाउंट है, एसेट्स हैं, उनको ट्रांसफर करते हैं। ट्रांसफर करके अगर आपने वहाँ पे रखे हुए तो उनको आप इजीली स्वैप कर सकते हैं। मैंने आपको डिफाई क्लब के नाम से एक एक्सचेंज बताया था जिसके ऊपर लोएस्ट फी थी, तो वहाँ पे आप स्वैप कर सकते हैं। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आने वाली है, डेक्स अगर आप यूज़ करते हैं, वॉलेट यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे आप वैसे ट्रेडिंग तो नहीं कर पाओगे क्योंकि वहाँ पे लिमिटेड ऑप्शंस ही रहते हैं। लिमिटेड ऑप्शंस की वजह से आप वहाँ पे एसेट्स तो रख पाओगे, स्वैप भी कर पाओगे, तो लिक्विडिटी दे पाओगे, लेकिन जो चीज़ें आप एक नॉर्मल एक्सचेंज के ऊपर करते हो, जहाँ पे आप फ्यूचर ट्रेडिंग करते हो, स्पॉट ट्रेडिंग करते हो, ये सारी चीज़ें आप नहीं देख पाओगे। अब इससे अगला स्टेप जो है, थर्ड स्टेप जो आपको बताने वाला हूँ कि इसके अलावा भी कौन सा सोल्यूशन हो सकता है। अब आप कोई भी एक्सचेंज अगर चूज़ कर लोगे कि कोई भी एक्सचेंज आपने ले लिया, उसके ऊपर साइन अप किया, अमाउंट डाल लिया, सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या आएगा वहाँ पे? पहली बात ये कि लिक्विडिटी ही नहीं होगी। लिक्विडिटी कम होने की वजह से क्या है कि हमारे जो ऑर्डर्स लगते हैं वो ऑर्डर्स अप्रूव ही नहीं होते या फिर बहुत लेट अप्रूव होते हैं। इसका दूसरा रीज़न ये भी रहता है कि उनके ऊपर प्रीमियम बहुत ज़्यादा होता है। फॉर एग्जांपल अगर BTC $40,000 का मार्केट में है तो आपको 41,000 या फिर $41,500 का BTC मिल रहा है, जिसकी वजह से आप हज़ारों डॉलर तो इसी में ही पे कर देते हैं प्रीमियम की वजह से। तीसरी चीज़ उसमें यह आती है कि स्प्रेड बहुत ज़्यादा होता है। यहाँ पे हम प्रीमियम और स्प्रेड को थोड़ा एक जैसा बोल सकते हैं, क्योंकि स्प्रेड ज़्यादा होने की वजह से क्या है कि आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता। जिस प्राइस पे आपने ऑर्डर लिया लगाया, चाहे वो स्पॉट का है चाहे वो फ्यूचर ट्रेड का है, वो एग्जीक्यूट नहीं होता। एग्जीक्यूट ना होने का कारण यही रहता है कि क्योंकि स्प्रेड बहुत ज़्यादा होता है, जहाँ पे आपने लगाया वहाँ पे नहीं होता, ऊपर नीचे हो जाता है। और इसी चीज़ का सोल्यूशन मैं आपको जो आज बताने वाला वो यही है कि आप यहाँ पे बिटयूनियक्स एक्सचेंज का मैं आपको एक लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, उसके ऊपर साइन अप करो। डेरिवेटिव एक्सचेंज है, ग्लोबल crypto डेरिवेटिव एक्सचेंज, आपको पहले ही बताया था कि टॉप 20 एक्सचेंजेस में से एक है। और इसका अगर हम ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें, ऑलरेडी इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम भी बहुत ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा इसके ऊपर ट्रेडिंग करी जा रही है। तो मैं लिक्विडिटी के हिसाब से ही आपको बताना चाह रहा हूँ, वरना वैसे एक्सचेंजेस काफ़ी सारी हैं, लेकिन लिक्विडिटी होगी तभी आपको ये फायदा होने वाला है कि आप कौन सा एक्सचेंज यूज़ करते हैं, उसके ऊपर आपके ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हो रहे हैं या नहीं। लास्ट टाइम आपको बताया था तो लगभग $7 बिलियन का ट्रेडिंग वॉल्यूम था, लेकिन आज के दिन आप देखोगे $11 बिलियन से भी ऊपर का ट्रेडिंग वॉल्यूम ऑलरेडी चल रहा है। यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट भी $1 बिलियन से भी ऊपर का चल रहा है।
तो ये ऐसा ही आप एक्सचेंज यूज़ करें या फिर चूज़ करें। मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि बाकी जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है बाकी एक्सचेंजेस के बहुत ज़्यादा कम है और इसका 11 बिलियन डॉलर से भी ऊपर जा चुका है। तो सबसे इंपॉर्टेंट एंड सबसे पहली चीज़ जो आपने नोटिस करनी है वो यही चीज़ नोटिस करनी है। तो आप यहाँ पे बिटयूनिक्स के ऊपर जा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके ऊपर मैं कई सारे वैसे ही आपके लिए कैंपेन्स लाने वाला हूँ, यानी कि आपको यहाँ पे एक्चुअल में साइन अप करते ही काफ़ी सारे बेनिफिट्स भी मिलने वाले हैं। जैसे ही आपने डिपॉजिट किया, आप अपने एसेट्स कहीं से भी कौन सी भी एक्सचेंज से लेकर आ रहे हो तो यहाँ पे आपको उसके भी काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे, जिसमें आपको मैंने 100, 200 डॉलर, 300 डॉलर तक के बेनिफिट्स ऑलरेडी बताए हैं। अगर आपको ये चीज़ें क्लियर करनी नीचे कमेंट करो या फिर हमारे टेलीग्राम के ऊपर आ जाओ, क्योंकि वहाँ पे मैं हर एक अपडेट पहले ही देता हूँ। एंड फ्यूचर्स ट्रेडिंग कॉम्पिटिशन पहले ही चल रहा है, $1 मिलियन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, तो इस पूल में जो अमाउंट है ये भी आपका हो सकता है। तो अगर आपको ये डाउट है कि हाँ सारी एक्सचेंजेस इसमें आ सकती हैं, तो फिलहाल आपको बता दूं कि सिर्फ 9 ऑफशोर एक्सचेंजेस को ही यहाँ पे स्क्रूटनी में लाया गया। उसका रीज़न ये था कि इनके ऊपर ट्रेडिंग वॉल्यूम सबसे ज़्यादा था, और वॉल्यूम तो चलो किसी भी एक्सचेंज के ऊपर हो सकता है, लेकिन इनको यूज़ किया जा रहा था मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, टेररिस्ट फंडिंग के लिए। तो कोई भी एक्सचेंज अगर गलत काम करेगी तो वो स्क्रूटनी में आएगी ही आएगी, क्योंकि ये इलीगली ऑपरेट कर रही थी और टैक्स लॉस को बिल्कुल भी फॉलो नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। और इसीलिए मैं आपको यहाँ पे सोल्यूशन भी बता रहा हूँ। तो आज के दिन अगर आप सोचोगे कि आप सारा अमाउंट इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर ले जाओगे, ले तो जाओगे, लेकिन प्रॉब्लम बहुत बड़ी फिर से फेस करनी पड़ेगी कि आप ट्रेड ही नहीं कर पाओगे। ट्रेड करोगे एक सेकंड में आपके हज़ारों डॉलर ऐसे जाएंगे, TDS और यहाँ पे जो आपकी फीस जाएगी उसकी वजह से आप सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस करने वाले हो, आपका अमाउंट बचेगा ही नहीं। जिस कारण मैं आपको यहाँ पे बिटयूनिक्स का सब कुछ बता रहा हूँ। तो आप अभी से शिफ्ट हो जाओ, अपना अमाउंट जो है ट्रांसफ़र कर लो। तो लास्ट डाउट मैं आप सभी का क्लियर करने वाला हूँ कि क्या अभी अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये भी आपको बता देता हूँ, क्योंकि समय निकलता जा रहा है, 2 हफ्ते का समय लगभग हो रहा है, तो जिसकी वजह से एक्शंस हमें दिखने शुरू हो चुके हैं, चाहे टेम्परेरी एक्शन हो या फिर परमानेंट एक्शन हो, लेकिन इससे इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ने वाला है। इम्पैक्ट चाहे हम बात करें इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर वॉल्यूम आएगा या फिर जो बाहर के एक्सचेंजेस हैं उनको जो स्क्रूटनी में आई है 9 एक्सचेंजेस को बंद किया जाएगा। तो आपको जल्द से जल्द अभी assets for the time being shift कर लेने चाहिए और ट्रेडिंग जो है वो उन एक्सचेंजेस को छोड़ते हुए बिटयूनिक्स जैसी एक्सचेंजेस के ऊपर आ जाना चाहिए, जिनके ऊपर लिक्विडिटी भी अच्छी है, स्प्रेड भी बहुत कम है और आपके ऑर्डर्स बिल्कुल सही समय पे एग्जीक्यूट होते हैं, फीस बहुत कम रहती है। तो अगर आपको कोई और डाउट है नीचे कमेंट करो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है, अच्छा लगा है, प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।